हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel chemistry Adda by Shankar sir में। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग Balanced Chemical Equation अर्थात संतुलित रासायनिक समीकरण के बारे में पढ़ेंगे। साथ ही हम लोग देखेंगे कि किसी भी रासायनिक समीकरण को बैलेंस करना क्यों आवश्यक है। Why should have to, why should we have to balance the chemical equation. तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि Chemical Equation क्या होता है। Chemical Equation बेसिकली आपने प्रीवियस लेक्चर में देखा कि कोई भी रासायनिक अभिक्रिया में दो या दो से अधिक सब्सटेंस आपस में रिएक्ट करते हैं और नए सब्सटेंस का फॉर्मेशन करते हैं जिनका प्रॉपर्टी मूलभूत सब्सटेंस से बिल्कुल इंटायरली डिफरेंट होता है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, हाइड्रोजन क्लोरीन से रिएक्ट किया तो हाइड्रोजन क्लोराइड बना, हाइड्रोजन ऑक्सीजन से रिएक्ट किया तो हाइड्रोजन ऑक्साइड बना, मैग्नीशियम ऑक्सीजन से रिएक्ट किया तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बना। तो अब सवाल उठता है कि क्या ये जो रासायनिक अभिक्रिया हैं जिनको हम लोग वर्ड्स के द्वारा रिप्रेजेंट किए हैं, क्या इन वर्ड्स के रिप्रेजेंटेशन को क्या दूसरे तरीके से भी रिप्रेजेंट करने का कोई तरीका है क्या? तो हमारा जवाब होगा यस, हम इसे दूसरे रूप में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं और वह रूप है इनके सिम्बोल, इनके प्रतीक, इनके संकेत के आधार पर भी हम लोग इस रासायनिक अभिक्रिया को रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं इस इक्वेशन में हाइड्रोजन मॉलिक्यूल को एच टू मॉलिक्यूल के रूप में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, क्लोरीन को C L two and hydrogen chloride को एच सी एल के रूप में। तो ये जो शब्द के जो रिप्रेजेंटेशन थे मैंने उन्हें संकेत के आधार पर रिप्रेजेंट कर दिए। तो जब किसी भी रासायनिक अभिक्रिया को उनके वर्ड के आधार पर ना करके उनके सिंबल के आधार पर रिप्रेजेंटेशन करते हैं, then that time the reaction is known as chemical equation. उसी प्रकार से आप दूसरा एग्जाम्पल ले सकते हैं, जब हाइड्रोजन ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा तो हाइड्रोजन ऑक्साइड बनाएगा। इसी को सिंबल के रिप्रेजेंटेशन में लिख सकते हैं, when H two reacts with O two then it will give you H two O. This symbolic representation of a chemical change और chemical reaction is known as chemical equation. तीसरा एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं, जब मैग्नीशियम ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनेगा। Magnesium is represented as M G, when it react with O two it gives you M G O. इस प्रकार से आपने देखा कि Chemical Equation एक सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन होता है किसी भी केमिकल रिएक्शन का। इससे आपकी एनर्जी बच, एनर्जी बचती है, टाइम बचता है और पेपर का भी, अ, बचाव होता है। और भी इसके बहुत सारे फीचर्स हैं, आप Chemical Equation के देख सकते हैं। Chemical Equation में आपने देखा कि रिएक्टेंट्स आपस में रिएक्ट करते हैं और प्रोडक्ट देते हैं। रिएक्टेंट, रिएक्टेंट्स को एरो के लेफ्ट साइड में जनरली लिखा जाता है और उनके बीच में प्लस साइन होता है। उसी प्रकार से प्रोडक्ट को राइट हैंड साइड में लिखा जाता है एरो के और उस, उनके बीच भी प्लस साइन दिया जाता है।
एरो जो है रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स को एक दूसरे से अलग करते हैं और ये जो एरो दिखा रहा है वो डायरेक्शन ऑफ रिएक्शन दिखा रहा है कि किधर रिएक्शन हो प्रोसीड हो रही है। कभी-कभी बच्चों को भ्रमित करने के लिए ये डायरेक्शन उल्टा भी दिया रहता है, तो आपको इस बात का ध्यान देना है कि एरो किस तरफ है। एरो जिस तरफ, एरो का हेड जिस तरफ रहेगा उधर केमिकल रिएक्शन का डायरेक्शन होगा। तो इस प्रकार से आपने Chemical Equation के कुछ फीचर्स देख लिए। अब आइए हम लोग देखते हैं कि किसी भी Chemical Equation के क्या-क्या लिमिटेशंस हो सकते हैं। जैसे कि एक Chemical Equation को मैं लिख रहा हूँ H two plus O two gives you H two O. अब इस Chemical Equation को ध्यान से देखिए, क्या आपको किसी भी तरह की जानकारी मिल रही है इन सारे जानकारी में से? आप देख सकते हैं मैंने चार जानकारियाँ यहाँ पे लिखी है। कोई भी Chemical Equation आपको कितना देर में वो कंप्लीट होगा, time needed to complete the reaction, it will be not, uh, seen by seeing the chemical equation, general chemical equation. उसी प्रकार से आप जब इसको गौर से देखेंगे तो आप नहीं देख पाएँगे या नहीं कह पाएँगे कि कौन सॉलिड स्टेट में है, कौन लिक्विड स्टेट में है और कौन गैसियस स्टेट में है और कौन एक्वस स्टेट में है। उसी प्रकार से तीसरा जो लिमिटेशन है वो है कंसंट्रेशन। आप ये इस Chemical Equation को सिंपली देख के नहीं कह सकते हैं कि एच टू का कितना कंसंट्रेशन है, ओ टू का किस, कितना कंसंट्रेशन है और कितना अमाउंट में एच टू ओ बना। उसी प्रकार से इस इक्वेशन को देखने के बाद आप यह भी डिसाइड नहीं कर सकते हैं और यह भी इंफॉर्मेशन आप नहीं दे सकते हैं किसी को कि ये रिएक्शन कितना देर में कंप्लीट हो जाएगा और रेट कितना है, कितने रेट से ये रिएक्शन आगे बढ़ रही है। तो ये कुछ इसके लिमिटेशंस थे, आपने देखा। अब आइए देखते हैं कि Balanced Chemical Equation क्या होता है। किसी भी Chemical Equation को बैलेंस तब कहते हैं जब उसके रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के दोनों तरफ जो नंबर ऑफ एटम्स हैं प्रत्येक एलिमेंट के वो एक दूसरे के समान हो जाएँ। अर्थात या इक्वेशन या chemical equation is said to be balanced if the number of atoms of each element in both the directions are same. As for example you can see in the various examples, you can see the number of atoms of each element in both the cases are equal. इन सारे Chemical Equation में आप देख सकते हैं कि रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के साइड में जो नंबर ऑफ एटम्स हैं प्रत्येक एलिमेंट के वो एक दूसरे के सेम है। जैसे कि आप इसी का एग्जांपल ले लीजिए, रिएक्टेंट के साइड में कैल्शियम एक है, प्रोडक्ट के साइड में भी कैल्शियम एक है। इसमें ऑक्सीजन को काउंट करें तो दो ऑक्सीजन इधर और दो, चार ऑक्सीजन रिएक्टेंट के साइड में है और प्रोडक्ट के साइड में भी आपको चार ऑक्सीजन देखने मिलेंगे, तीन इधर और एक इधर, चार ऑक्सीजन। हाइड्रोजन की बात करें तो इधर दो हाइड्रोजन है, इधर भी दो हाइड्रोजन है। कार्बन की बात करें तो कार्बन यहाँ भी है, कार्बन यहाँ भी है। तो इस प्रकार आपने देखा कि रिएक्टेंट और प्रोडक्ट दोनों तरफ जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं और, और जो नंबर ऑफ एटम्स हैं वो सेम है। और दूसरी बात यहाँ ध्यान देने वाली है कि इनका स्ट्रक्चर में कोई बदलाव नहीं आया। ध्यान रहे कभी भी Balanced Chemical Equation में स्ट्रक्चर जो हैं उन्हें आप चेंज नहीं कर सकते हैं। उसी प्रकार से दूसरे एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं कि सी ओ और H two अर्थात वाटर गैस आपस में रिएक्ट करके मेथनॉल का फॉर्मेशन करते हैं। आप नंबर ऑफ़ एटम्स काउंट करेंगे तो देख सकते हैं कि दोनों तरफ़ सेम है। कार्बन भी इधर एक है, कार्बन इधर एक है, हाइड्रोजन इधर चार है, हाइड्रोजन इधर चार है, तीन और एक चार, ऑक्सीजन इधर एक है तो ऑक्सीजन इधर एक है। तो Balanced Chemical Equation बेसिकली होता क्या है? आपने देखा कि जब रिएक्टेंट और प्रोडक्ट दोनों तरफ नंबर ऑफ़ एटम्स प्रत्येक एलिमेंट के सेम हो तब उसे हम लोग Balanced Chemical Equation कहते हैं। दूसरे शब्दों में हम इसे इस तरह से समझ सकते हैं कि कोई भी balanced chemical equation law of law of conservation of mass पे डिपेंड करता है। मतलब आ, कोई भी Balanced Chemical Equation में कंजर्वेशन ऑफ मास का फॉलो होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। हम किसी भी Chemical Equation को बैलेंस क्यों करते हैं, इस चीज़ को आप बेसिकली इस तरह से समझ सकते हैं कि किसी भी Chemical Equation को बैलेंस करना इसलिए आवश्यक है क्योंकि आप तभी ये बता पाएँगे कि कितना अमाउंट में सी ओ और एच टू लिया जाए ताकि एक कंप्लीट रिएक्शन हमको देखने को मिले। अगर आप Balanced Chemical Equation नहीं करेंगे और उसे प्राप्त नहीं करेंगे तो आप ये नहीं बता पाएँगे कि कितना अमाउंट में कोई चीज़ बन रही है और कितना अमाउंट में एक दूसरे से उसको मिलाना चाहिए। तो इसलिए हमें law of conservation of mass को ध्यान में रखते हुए जो Chemical Equation है उसे बैलेंस करना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। दूसरे शब्दों में चूँकि balance chemical equation law of conservation of mass को फॉलो करता है, इसलिए जो रिएक्टेंट के साइड में जो मास होगा वो प्रोडक्ट के साइड में मास के इक्वल होगा, टोटल मास के। अब आइए देखते हैं हम लोग कि कोई भी Chemical Equation को किस तरह से ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव बना सकते हैं। अभी आपने एक इक्वेशन देखा, जैसे suppose H two plus O two gives you H two O, suppose two H two O. तो इस Chemical Equation को देखने के बाद कोई भी इंसान यह नहीं कह सकता है कि कितना हीट देना पड़ा, किस तरह के रिएक्शन के टाइप है ये, क्या इसमें हीट निकल रही है या नहीं निकल रही है, कौन गैस है, कौन लिक्विड है, कौन सॉलिड है, किस तरह के कैटलिस्ट यूज हुए हैं, कितना टेम्परेचर देना पड़ा, कितना प्रेशर देना पड़ा, किस तरह के यहाँ पे प्रमोटर हैं। तो ये चीज़ें हमें इस इक्वेशन को देख के नहीं आ, समझ में आ रही हैं। तो किसी भी केमिकल रिएक्शन को या Chemical Equation को ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव हम लोग बहुत तरीके से बना सकते हैं। जैसे कि एज फॉर एग्जांपल, हम अगर किसी Chemical Equation में कैटलिस्ट का यूज़ करते हैं तो उस कैटलिस्ट को एरो साइन के ऊपर या नीचे लिखा जाता है, कैटलिस्ट का नाम। उसी प्रकार से जब किसी रिएक्शन में टेम्परेचर का जिक्र करना हो तो इस एरो के ऊपर डेल्टा लिख करके दिखा देते हैं कि टेम्परेचर हमको देना पड़ रहा है। उसी प्रकार से अगर प्रेशर दिखाना हो तो यहाँ प्रेशर लिखा दिया जाता है, जैसे कि दो एटीएम प्रेशर है तो दो एटीएम प्रेशर लिख दिया जाएगा। तो इस तरह से हमारा जो Chemical Equation होगा काफ़ी इन्फॉर्मेटिव बन जाएगा। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि एन टू और एच टू आपस में रिएक्ट किए तो अमोनिया गैस का फॉर्मेशन होगा। यहाँ पे एफ ई मैंने कैटलिस्ट के तौर पर दिखाया है और जो मोलिब्डेनम एटम मैंने लिखा है वो एक प्रमोटर है जो कैटलिस्ट को भी आगे एक्टिव कर देता है। जनरली कैटलिस्ट होते हैं किसी भी केमिकल रिएक्शन का रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ा देने के लिए। अगर कैटलिस्ट की भी रिएक्टिविटी को बढ़ाना हो तो हम लोग प्रमोटर का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे जो मोलिब्डेनम है वो प्रमोटर की तरह काम कर रहा है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे टेम्परेचर को शो कर देते हैं, लगभग 300 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर चाहिए, हाई प्रेशर भी चाहिए होता है, तब जाके अमोनिया गैस का फॉर्मेशन होता है। तो मैंने जब Chemical Equation में इस तरह का जो जानकारी है अगर मैं पुट कर देता हूँ तो वो जो केमिकल रिएक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव हो जाएगी। उसी प्रकार से अगर कोई केमिकल रिएक्शन में गैस या हीट का जनरेशन हो रहा है तो हम लोग प्लस साइन दे करके और माइनस साइन दे करके हीट के जनरेशन को शो करते हैं। अगर हीट रिलीज हो रही है तो हम लोग प्लस साइन देंगे प्रोडक्ट के साइड में, वो दिखा रहा है कि हीट रिलीज हो रही है। अगर प्रोडक्ट के साइड में माइनस साइन देते हैं इसका मतलब हीट जो है हमें देना पड़ रहा है। उसी प्रकार से अगर किसी केमिकल रिएक्शन में जो सब्सटेंस रिएक्ट कर रहे हैं उनके फिजिकल स्टेट को शो करना हो तो हम लोग शॉर्ट वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। जैसे गैस के लिए स्मॉल जी, लिक्विड के लिए स्मॉल एल, सॉलिड के लिए स्मॉल एस और एक्वस सॉल्यूशन के लिए ए क्यू इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि आप इस इक्वेशन में देख सकते हैं कि जब एम जी सॉलिड रिएक्ट करता है H two S O four aqueous से तो M G S O four aqueous बनेगा और एच टू गैस रिलीज होगी। तो ये जो इक्वेशन आप देख रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव बन गया। जनरली अगर हम इन चीज़ों का यूज़ नहीं कर नहीं करते हैं तो हम नहीं बता पाते हैं कि कौन सॉलिड है कौन एक्वस है, लेकिन ऐसा करने से ये ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव बन गया। उसी प्रकार से अगर किसी Chemical Equation में या रिएक्शन में गैस निकल रही हो तो हम लोग गैस के निकलने को अपवर्ड अपवर्ड एरो से शो करते हैं। आप देख सकते हैं इस तरह के एरो देने से हम लोग दिखाते हैं कि एच टू गैस रिलीज हो रही है। आप यहाँ देख सकते हैं ऊपर की तरफ साइन दिया हुआ है, इसका मतलब एच टू गैस इस इक्वेशन में रिलीज हो रही है। जब जिंक हाइड्रोक्लोरिक एसिड से रिएक्ट करेगा तो salt Z N C L two बनेगा और एच टू गैस रिलीज होगी। कभी-कभी इसको इस इक्वेशन को परीक्षा में पूछ दिया, पूछ दिया जाता है कि सबसे अच्छा हाइड्रोजन गैस रिलीज कौन करेगा, कौन सा मेटल या कौन सा एसिड सबसे अच्छा हाइड्रोजन रिलीज करके देगा। तो जब जिंक और एच सी एल आपस में रिएक्ट करेंगे तो आपको अच्छे मात्रा में हाइड्रोजन गैस रिलीज हो, होते दिखाई देगा। उसी तरह से अगर किसी Chemical Equation में प्रिसिपिटेट अवक्षेप का बनना दिख रहा हो तो हम लोग डाउनवर्ड एरो के द्वारा प्रिसिपिटेट को शो करते हैं। डाउनवर्ड एरो दे देंगे इस तरह से, तो ये बताता है कि वो सॉलिड था और वो नीचे बर्तन के पेंदी में जाके बैठ गया, दैट मीन्स वो प्रिसिपिटेट है। तो इस तरह से आपने देखा कि किस तरह से हम लोग Chemical Equation को बैलेंस कर सकते हैं और उसे क्यों बैलेंस किया जाना चाहिए और आप किस तरह से किसी केमिकल रिएक्शन को ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव बना सकते हैं। I hope चीज़ें आपको समझ में आ गई हों। अगर किसी तरह का डाउट हो तो आप कमेंट में मुझे पूछ सकते हैं। Please subscribe my channel for further new videos. Thank you for watching my videos.